So hello everyone, I welcome you all to U IAS. So आज का जो हिंदू session है उसको डिस्कस करते हैं। तो उसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, and that is linked and related with honourable Supreme Court ने जो फिशिंग के कंटेक्स्ट में बोला है और उसका कंप्लीट एनालिसिस है। कई बार कई सारे एनालिसिस uh, की हम बात करते हैं और इवन जो कोर्ट के द्वारा बात कही जाती है उसमें भी कई जो एक्सपर्ट्स हैं वो अपना ओपिनियन रखते हैं। फिशिंग के कंटेक्स्ट में भी यही कुछ आर्गूमेंट है, एडिटोरियल में आर्टिकल है। सो एडिटोरियल के दो आर्टिकल्स, अर्बन लोकल बॉडीज़ और डीप सी फिशिंग, ये दो एडिटोरियल के आर्टिकल्स हैं। ये पॉलिटी एंड गवर्नेंस का टॉपिक है। डीप सी फिशिंग इसे हम एनवायरनमेंट के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। आदि महोत्सव uh, ये सोसाइटी का टॉपिक है, मतलब ट्राइबल जो हमारी कम्युनिटी है उसके ऊपर कोई प्रश्न आता है तो उसमें हम इसको यूज़ कर सकते हैं। Twitter campaign and representation of people act और रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1950 और 51 में क्या डिफरेंस है, तो this topic is again related with polity and governance. Joint Parliamentary Committee, this is linked with polity and governance. Guidelines for organ transplant, this is related with science. Leprosy, this is related with science. And this is reverse charge of GST क्या होता है, ये टॉपिक आपका इकोनॉमी का है। एंड then I am मैं आपको मेंस का प्रश्न जो है that I am going to give. So ये सारी चीज़ें, तो मेंस का प्रश्न आज देख लो। Digital technology poses new challenges in front of election commission conducting free and fair election या in conduct of free and fair election, इसको एक्सप्लेन करना। डिजिटल तकनीकी स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के uh, में चुनाव आयोग के सामने नई चुनौतियां पेश करती है, इसको आपको व्याख्या करनी है, मतलब you have to explain it. तो अपना आंसर आप सेंड कर सकते हैं Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel के अंदर। कल जो प्रश्न दिया था उसका बेस्ट आंसर मैं कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. अगर आप IAS exam की तैयारी कर रहे हैं, 2023 की तैयारी कर रहे हैं, तो ये कोर्स मैंने आपके लिए लेकर आया हूँ। आ, ये आपका कोर्स है science and technology for prelims 2023 के लिए, 2023 के लिए कोर्स है। और इसमें आपका जनवरी 2022 से लेके अप्रैल 2023 तक के टॉपिक्स, लगभग 500 to 600 topics I am going to cover science and tech का। इसके साथ science and technology, environment, ecology and IR, agriculture, ये सारी चीज़ें। तो आपको क्या करना है, Unacademy की वेबसाइट पे जाना है, फिर ये सेलेक्ट करना है, UPSC CSE करके सेलेक्ट करना है, फिर एक कोड पूछेगा, कोड डाल दो SPLIV। तो बस ये आपको करना है। तो जैसे ही आप जुड़ोगे छः महीने एक साल के लिए, तो आप मेरे कोर्सेज तो एक्सेस कर ही पाओगे, साथ में सारे Educator के सारे कोर्सेज एक्सेस कर सकते हो। मतलब जितने भी टॉप एजुकेटर्स उन सबके कोर्सेज भी एक्सेस कर सकते हो। Polity, history, geography, C SAT, batch courses, हर चीज़ जो है वो आप एक्सेस कर सकते हैं। ये चीज़ आप ध्यान रखें। ये कोड यूज़ करना, that is SPLIV, और आप ज्वाइन कर सकते हैं। आज आपकी फिफ्थ क्लास है, चार क्लासेस मैंने ओरिएंटेशन की करा दी हैं जो साइंस टेक का कोर्स हो रहा है, तो फ्री क्लासेस चार हो गई। आज पाँच बजे, आज पाँचवीं क्लास है, टेन पी एम को क्लास है फिफ्थ वाली। तो वो भी आप करें। फिर कल से तो हमारा कोर्स ही शुरू हो जाएगा, नौ बजे क्लास होगी आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी की। फिर धीरे धीरे अभी आपका एनवायरनमेंट, इकोलॉजी, आईआर और दूसरे एरियाज़ का भी टॉपिक्स आएंगे। अभी बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए बेनिफिट है कि थर्टी परसेंट ऑफ चल रहा है। तो देखो ये जो सब्सक्रिप्शन का अमाउंट आप देख रहे हो प्लस का, ये जो अमाउंट है, इस अमाउंट में आप मेरे कोर्सेज कर पाओगे, साथ में history, geography, polity, economy, batch courses, हर चीज़ आप एक्सेस कर सकते हो। बस कोड जो डालना है वो यही डालना है, that is S P L I V. इस कोड का ज्वाइन डाल के आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में आरंभ और Lakshya batch जो है वो भी आप एक्सेस कर सकते हैं। Iconic Subscription में आपको जो Iconic Subscription में आपको जो अलग से Educator भी असाइन किए जाते हैं, मतलब टीचर्स भी जो है असाइन किए जाते हैं। So let's start. Reigning over the capital from above, so this is important. अब इसमें देखो इन्होंने कई सारे पॉलिटिकल आर्गूमेंट्स भी दिए हैं, तो पॉलिटिकल आर्गूमेंट्स तो हम लोग नहीं डिस्कस करेंगे, बट हाँ कुछ अच्छे आर्गूमेंट्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। एंड uh, uh, ये टॉपिक आपको पॉलिटी एंड गवर्नेंस का बन जाता है। सो, देखो लोकल बॉडीज़ uh, का एक इंपॉर्टेंस हमेशा से रहा है। लोकल बॉडीज़ में से पंचायत आता है, म्यूनिसपैलिटी आता है, और उनको constitutional amend constitutional status provide किया गया था सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के लेवल पे। तो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट जो कि अर्बन लोकल बॉडी से रिलेटेड, जैसे म्यूनिसपैलिटी है उसको कॉन्स्टिट्यूशनल जो स्टेटस है और ये सब चीज़ें हैं वो बेसिकली सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत आया था। म्यूनिसपैलिटी में भी आपके जैसे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस होते हैं, उनके जो हेड हैं, पॉलिटिकल हेड हैं, वो आपके मेयर होते हैं, फिर म्यूनिसिपल कमिश्नर होते हैं जो कि एग्जीक्यूटिव हेड के रूप में होते हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स आपके एक तरीके से स्टेट लेवल के ध्यान में रखते हैं। तो उसमें कई प्रकार का जो है अभी इशू चल रहा है दिल्ली के अंदर। वहाँ पे एक पॉलिटिकल पार्टी है, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी है, उनके बीच में एक कॉन्टेस्ट चल रहा है, बट एक लीगल लेवल पे चीज़ें डिस्कस करते हैं जो आर्गूमेंट दिए गए। तो देखो जो आपके नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल जो भी आपका इलेक्ट होकर आती, जैसे म्यूनिसपैलिटी का इलेक्शन आपका होता है या लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन होता है, तो उसमें काफ़ी सारे लोग इलेक्ट होकर आते हैं, कुछ लोग नॉमिनेट होते हैं। तो जो नॉमिनेशन है, जैसे मान लो आपका जो दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है उसमें जो नॉमिनेशन है that is on based on Delhi municipal corporation act 1957। अब इसके तहत जिनको भी स्पेशल नॉलेज और एक्सपीरियंस म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन का होता है, तो दस ऐसे लोगों को नॉमिनेट किया जाता है बाय the lieutenant governor. लेकिन ये चीज़ रहती है कि वो वोट नहीं कर सकते। मान लो कोई मीटिंग हो रही है कॉरपोरेशन की, तो उसमें vote they can not vote. तो ये जो नॉमिनेटेड मेंबर्स है इन्हें एल्डरमैन भी कहा जाता है, ये टर्म भी आपको याद रखना है, एल्डरमैन भी कहा जाता है। तो जैसे अगर मेयर का इलेक्शन होना है तो मेयर का इलेक्शन में अगर वोटिंग राइट्स की बात किया जाए या फिर कोई मीटिंग है उसमें वोटिंग राइट्स की बात किया जाए, तो as per this act of 1957 तो ये दस नॉमिनेटेड मेंबर हैं, they don't have the right to vote in the meeting. Further article 243 आर, ये आर्टिकल है संविधान का जो कि इंट्रोड्यूस किया गया था सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत। अब इसमें भी ये चीज़ आपकी हाईलाइट किया है, ये इस ये स्पेसिफिकली मेंशन है कि हाँ जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस होते हैं या लोकल बॉडीज़ होती हैं उसमें आप लगभग जितने भी पर्सनस हैं उनको नॉमिनेट तो कर सकते हो कुछ लोगों को जो किसी स्पेशल एरिया में उनको नॉलेज है जो कि लोकल गवर्नमेंट से लिंक्ड और रिलेटेड है, बट उनके पास किसी भी तरीके का राइट टू वोट नहीं होगा, they will not have right to vote, ये चीज़ हाईलाइट किया है। फिर उसके बाद national capital territory Delhi amendment act 2021 किया गया, मतलब इस जो नेशनल कैपिटल टेरिटरी एक्ट है उसको चेंज किया गया, उसमें थोड़ा सा बदलाव किया गया। एंड ये जो अमेंडमेंट आपका किया गया इसमें ये चीज़ स्पेसिफाई की गई कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, कोई भी जो मैटर है, provided that the matter specified by lieutenant governor, किसी मैटर को अगर हाईलाइट किया जाता है लेफ्टिनेंट गवर्नर के द्वारा तो जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, जो दिल्ली की सरकार है, उसको परमिशन लेफ्टिनेंट गवर्नर से लेनी पड़ेगी बिफोर uh, किसी भी प्रकार का जो डिसीजंस अगर वो लेना चाह रहे हैं, या या फिर आप कह सकते हैं कि कोई अगर कदम किसी स्पेसिफिक मैटर पे लेना चाह रहा है तो उन्हें स्पेसिफिकली जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर से जो परमिशन है वो आपका लेना पड़ेगा। ये भी ये भी हाईलाइट किया गया कि जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, जो दिल्ली की लेजिस्लेटिव असेंबली, उसमें भी कुछ प्रकार के जो रिस्ट्रिक्शंस हैं इस अमेंडमेंट के तहत वो आपके इम्पोज किए गए। पार्लियामेंट जो है उसने अमेंड किया था जो दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन एक्ट है, जिसके तहत नॉर्थ साउथ ईस्ट दिल्ली जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन उसे सिंगल कॉर्पोरेशन में कन्वर्ट करने की बात किया गया था। सो, जो डिफरेंट डिवीज़न एग्जिस्ट कर रहा था उसकी जगह एक सिंगल डिवीज़न, जिससे कि बेटर तरीके से इलेक्शन और जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको मैनेज किया जा सके। ऑल्दो जब हम लोकल बॉडीज़ की बात करते हैं तो जो लोकल बॉडीज़ में जो लोकल गवर्नमेंट है, अगर सेवेंथ शेड्यूल में बात करें तो जो सब्जेक्ट है वो स्टेट के अंदर आता है, जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके अंदर ये लोकल गवर्नमेंट के सब्जेक्ट को इंक्लूड किया जाता है अंडर द सेवेंथ शेड्यूल। लेकिन यूनियन गवर्नमेंट ने अपना जो पावर है अंडर आर्टिकल 239, 239 ए ए के तहत uh, जो लॉ है उसका इस्तेमाल करते हुए, मतलब ये जो एक्ट है संवैधानिक एक्ट है उसका इस्तेमाल करते हुए उसने लोकल बॉडी से रिलेटेड जो लॉ है उसको फ्रेम किया। मतलब union territory is a different aspect because वहाँ पे यूनियन टेरिटरी के अंदर जो मेनली पावर आपका सेंटर के पास काफ़ी अधिक होता है। नॉर्मल स्टेट्स की बात करें वहाँ लोकल बॉडीज़ की जब बात करते हैं तो वो एक डिफरेंट डायमेंशन है। मान लो राजस्थान का स्टेट है वहाँ लोकल बॉडीज़ से रिलेटेड अगर लॉ फ्रेम करना तो वहाँ पे सेंटर इंटरफेयर नहीं करेगा। लेकिन दिल्ली जैसी जगह या किसी भी यूनियन टेरिटरी में लोकल बॉडी से रिलेटेड अगर लॉ फ्रेम करना है तो वो स्पेसिफिक जो लॉ एग्जिस्ट करते हैं यूनियन टेरिटरी से रिलेटेड, जो कि स्पेसिफिक पावर सेंटर को प्रोवाइड करते हैं, उसके इस्तेमाल करके वो लोकल बॉडीज को गवर्न करने के लिए कुछ अपने हिसाब से जो अमेंडमेंट है ये चीज़ें कर सकते हैं, मतलब लीगली किया जा सकता है। अब प्रिंसिपल वाइज वो सही है कि नहीं, वो एक डिबेट का इशू है। सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट की अगर बात किया जाए तो इसमें 18 के आसपास जो सब्जेक्ट्स हैं, वो 18 के आसपास जो सब्जेक्ट्स हैं उनको म्यूनिसिपल गवर्नमेंट्स को असाइन करना है। जैसे 18 सब्जेक्ट्स हैं, 18 सब्जेक्ट्स मतलब मानो कि 18 ऐसे एरियाज हैं जिनमें जो गवर्नेंस की जिम्मेदारी होती है वो लोकल बॉडीज या म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की होनी चाहिए और वो उन्हीं को डिवॉल्व करना चाहिए। तो यहाँ पे चाहे फाइनेंशियल पावर हो, फंक्शन का पावर हो, फंक्शनरी से पावर की अगर हम बात करें तो जितने भी ये अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं उन सब्जेक्ट को डिवॉल्व करना आ, आपका लोकल बॉडीज़ को, साथ में चाहे वो फाइनेंस, फंक्शनरीज या फंक्शंस, मतलब किन कार्य को कौन करेगा, कितना पैसा चाहिए, किस टाइप के जो पर्सनल या जो लोग हैं ह्यूमन रिसोर्स कैसा चाहिए, इसका भी जो पावर है that has to be given to the to the local bodies. तभी आ, वो आ, एक लोकल लेवल पे लोकल रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके डेवलपमेंट की तरफ जा सकते हैं। लेकिन ये कहा गया कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो बहुत सारे ऐसे हथकंडे या आप कह सकते हैं कि स्टेप्स लेते हैं जिसमें कई सारी ऐसी डिफरेंट एजेंसी, जिसमें पैरास्टेटल्स एजेंसी की अगर हम बात करें तो जैसे मान लो आ, कि डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं, उनको वो पावर असाइन कर दिया जाता है जो कि संवैधानिक सेंस में वो पावर आपका लोकल बॉडीज़ के पास होना चाहिए। सो, जो भी पावर म्यूनिसिपैलिटीज़ को मिलना चाहिए तो वो पावर बेसिकली एक्सरसाइज किया जाता है स्टेट के द्वारा अपॉइंटेड जो कमिश्नर्स हैं, रादर देन उस पावर को एक्सरसाइज करना चाहिए जो आपके मेयर है। तो मेयर की जगह जो पावर एक्सरसाइज होता है that is by the commissioner. तो ये एक तरीके से ऐसी चीज़ें हैं जिनको फिर वी कैन से इम्प्रूव करने का ज़रूरत है, इस एरिया में वर्क करने का ज़रूरत है। फिर एक और एरिया आता है, तो एक तरफ तो जो फंक्शन है, जो फंक्शन म्यूनिसिपैलिटीज़ को परफॉर्म करना चाहिए that functions are basically basically done by the authorities जो कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा स्टैब्लिश है। At the same point of time जो कि पर्सनल अपॉइंटेड हैं या जो ऑफिसर्स अपॉइंट किए गए हैं स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। फाइनेंस के लेवल पे देखा जाए तो जो रेवेन्यू जनरेट करने का पावर है लोकल बॉडीज़ का वो भी बहुत ही लिमिटेड है और इस वजह से उनकी जो डिपेंडेंसी होती है हर छोटे छोटे कार्य के लिए स्टेट पर बहुत अधिक निर्भर करती है। और अगर जब भी आ, किसी आ, किसी भी आ, अगर हम बात करें कि ये जो वर्क करना है तो उसमें जो भी पैसा स्टेट की तरफ से आएगा उसमें कंडीशंस होती हैं कि आप इस पैसे को इस पर्पस के लिए इस्तेमाल कर सकते हो और किसी पर्पस के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। तो लोकल ऑटोनॉमी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस बन जाती है कि जो लोग कार्य कर रहे हैं लोकल लेवल पे इलेक्ट होकर आए हैं, लोकल रिसोर्सेज को लोकल डेवलपमेंट के लिए किस तरीके से जो है आपका स्टैब्लिश किया जा सके, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि लोकल लेवल पे उन्हें एक स्वतंत्रता या ऑटोनॉमी आपकी मिले। और कई प्रकार की चीज़ें हैं, चाहे कई प्रकार की चीज़ें हैं जो आर्थिक लेवल पे जो चैलेंजेस उन्हें फेस करना पड़ता है, जो इनइक्वालिटी एग्जिस्ट करती है। कोऑर्डिनेशन की बात करें तो उस पर भी कई सारे ऐसी लेवल पे कार्य करने का जरूरत है। जो रीजनल कोऑर्डिनेशन, मान लो एक लोकल बॉडी एक जगह है, दूसरी दूसरी जगह है, उनके बीच में किस प्रकार का कोऑर्डिनेशन, इनइक्वालिटी जो एग्जिस्ट करती है उसको कैसे मीट किया जाए, एनवायरमेंटल चैलेंजेस आपके आते हैं, जो आर्थिक आस्पेक्ट है उसको कैसे मैनेज किया जाए। तो इन सारे एरियाज में इन इशूज़ को टैकल अगर करना है तो लोकल ऑटोनॉमी भी मैटर करता है। अब अगर आप लोकल ऑटोनॉमी प्रोवाइड भी करते हो तो उसमें यह भी जरूरी है कि फिर लोकल बॉडीज को अकाउंटेबल भी किया जाए। मतलब if you are providing the autonomy it is also important कि अकाउंटेबिलिटी इंश्योर किया जाए। फिर देखो नेक्स्ट एडिटोरियल देखते हैं, deep sea fish conservation must must not go adrift. ये टॉपिक आपका पॉलिटी एंड गवर्नेंस का है। अब इसमें अगर आपको याद हो तो हमने एक टॉपिक पढ़ा था, कई बार पढ़ा था, purse seine fishing. Purse seine fishing क्या है कि जैसे मान लो कि आ, बहुत बड़ा एक ये जाल सा होता है, बड़ा सा एक नेट होता है और नीचे टाइप उसमें थोड़ा होल सा होता है, उसको ट्रॉलर के माध्यम से ऐसे पूरा आ, पूरे एरिया में डाल दिया जाता है और फिर उसको खींच लिया जाता है, तो पूरा आप मानो पूरी फिशेस इसमें पकड़ ली जाती है। तो इसे सस्टेनेबल फिशिंग का हिस्सा नहीं मानते हैं, जो पर्स सीन फिशिंग जिसे हम कहते हैं। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज भी बनता है। अब इसमें एक चीज़ और भी समझो इस आर्टिकल को समझने के लिए कि दूसरा पॉइंट है आपको ये समझना है कि लगभग कोई भी देश है, जैसे मान लो as per the United Nation Convention law of the sea, लगभग 200 नॉटिकल माइल तक का जो एरिया है, जैसे मान लो यहाँ से लेकर 200 नॉटिकल माइल तक का जो एरिया है, ये 200 नॉटिकल माइल तक का एरिया बेसिकली ये आपका देश की जुरिडिक्शन के, मतलब इंडिया की मान लो कॉन्टिनेंटल सेल्फ एरिया, यहाँ से 200 नॉटिकल माइल का जो एरिया है that falls under the jurisdiction of the country. ये United Nation Convention law of the sea 1982 के तहत कहता है। इसके बियॉन्ड का 200 नॉटिकल माइल का जो एरिया है, जैसे जो एरिया होता है उसको हाई सी रीजन बोलते हैं, तो वो उसके रेगुलेशन अलग तरीके से होते हैं, इंटरनेशनल शिप्स और ये सब मूव कर सकती हैं। और 200 नॉटिकल माइल तक का जो एरिया वहाँ उसको हम एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन भी बोलते हैं। एंड उससे और भी क्लोज जाओगे तो इसी के अंडर होता है टेरिटोरियल सी के रूप में भी कहते हैं, जिसमें और अधिक आप कह सकते हैं रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो आपकी इम्पोज्ड रहती हैं। स्टेट लेवल पे देखा जाए तो जैसे मान लो केरला, केरला के पास जो टेरिटोरियल वाटर है उसको वो इस्तेमाल कर सकता है फिशिंग और इन सब पर्पज़ के लिए, ये ध्यान में रखना है। दूसरा ये भी आप याद रखो कि 200 नॉटिकल माइल तक जो भी सुरक्षा है वो कोस्ट गार्ड के द्वारा किया जाता है और 200 नॉटिकल माइल के बियॉन्ड का सुरक्षा जो है वो नेवी के द्वारा किया जाता है। ये भी पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। अब देखो यहाँ पे क्या है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्या है फिशरमैन को परमिशन दी कि पर्स सीन फिशिंग जो है वो कर सकते हैं बियॉन्ड द टेरिटोरियल वाटर, मतलब 12 नॉटिकल माइल्स के beyond, but within the exclusive economic zone. तो यहाँ पे with in exclusive economic zone मतलब 200 नॉटिकल माइल तक वो फिशिंग कर सकते हैं। पहले इनको लिमिट किया गया था कि आप जो है बारह नॉटिकल माइल तक ही फिशिंग कर सकते हैं, अब इसको एक्सटेंड करके 200 नॉटिकल माइल तक किया गया। अब इसमें देखो, इसमें लाइवलीहुड इश्यूज पे देखो तो आपको ठीक लगेगा, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे कई प्रकार के चैलेंजेस भी आएंगे। पर्स सीन फिशिंग जैसे इतना सस्टेनेबल इसको माना नहीं जाता है, लेकिन जब भी डिसीजन मेकिंग जैसे मान लो कोर्ट के द्वारा दिया गया है, इसमें कई सारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ओपिनियन भी मैटर करता है। साथ में बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनल कन्वेंशन लॉज होते हैं, जैसे United Nation Convention Law of the Sea है, उसमें कई चीज़ें मेंशन है, और भी कई कन्वेंशन उनको भी फॉलो करना इंपॉर्टेंट होता है। जैसे ये आर्टिकल 56.1 सब क्लॉज है, या ये जो आपका मेंशन है United Nation Convention Law of the Sea, coastal states have sovereign right to uh, ensure that the living and non-living resources of EEZ are used, conserved and managed and not subject to over exploitation. अब देखो ये लाइन लिखी हुई है, इसमें क्या लिखा गया, जैसे आपने पर्स सीन फिशिंग को अलाउ किया तो ये हाईली हाई लेवल पे इसे कंसिडर किया जाता है कि ये एक एक्सप्लॉइटेटिव है, because ये सस्टेनेबल फिशिंग की तरफ नहीं है। आ, आपने बड़ी सी जाल डाली और पूरा का पूरा फिश लेकर चले गए। अब इसमें मान लो आप छोटी फिशेज तो वही बड़ी होंगी, फर्दर बड़ी होंगी, इस तरीके आपने बड़ी फिश पकड़ी तो ठीक है, आप छोटी फिशेज भी होगे तो ये पूरा जो साइकिल है वो उनका इफेक्ट होता है। यहाँ पे ये कहा गया कि अगर 200 नॉटिकल माइल तक जरूर से आपका ज्यूरिडिक्शन है, लेकिन लिविंग और नॉन लिविंग जो रिसोर्सेस है उन्हें किस तरीके से आप कह सकते हैं कि जो लिविंग नॉन लिविंग रिसोर्सेस हैं उनको कैसे आप मैनेज करते हो, that is basically defined under the United Nation Convention Law of the Sea, वो डिफाइंड है। आप मैनेज कैसे करते हो लिविंग और नॉन लिविंग रिसोर्सेस है, that is a different aspect, but उसका ओवर एक्सप्लॉयटेशन नहीं होना चाहिए। ये चीज़ भी आपकी United Nation Convention Law of the Sea के तहत आपका मेंशन है। कोई भी फॉरेन फ्लीट या फॉरेन जहाज नहीं एंटर कर सकता है of course exclusive economic zone में, प्रोवाइडेड जो परमिशन है कोस्टल स्टेट की है, मतलब जो देश है उसका परमिशन बहुत ज़्यादा जरूरी बन जाता है। फिर जो कोस्टल स्टेट है, कोस्टल स्टेट्स जो है, जैसे मान लो केरला, तमिलनाडु, ये कोस्टल स्टेट्स हो गए, समुद्र के बगल वाले हैं, तो ये इन्हें क्या है, इन्हें डिफाइन करना पड़ेगा कि कितना कैच अलाउ किया जाए, मतलब एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में कितना टोटल अलाउेबल कैच है, मतलब कितना कैच आप कर सकते हो, इससे बियॉन्ड आप कैच नहीं कर सकते। तो ये चीज़ भी मेंशनड है कि आपको टीएसी को डिफाइन करना है under the United Nation Convention Law of the Sea, और ये पूरा साइंटिफिकली बेस्ड होना चाहिए। फिर फर्दर कन्वेंशन है, Convention for the Conservation of Southern Bluefin Tuna 1993 could also be sourced by the top court to enable recovery of depleted fishing stock। तो ये जो गाइडेंस, मतलब फर्दर देखो ये कहा गया कि जो जजमेंट ऑनरेबल कोर्ट ने दिया, तो जो जजमेंट है उस जजमेंट में सिर्फ लाइवलीहुड एस्पेक्ट को नहीं देखना चाहिए था। United Nation Convention Law of the Sea क्या कह रहा है, जैसे आपने दो क्लॉज देख लिए। फिर इसमें यह भी कहा गया कि कुछ गाइडेंस जो सदर्न ब्लूफिन टूना 1993 का कंजर्वेशन एफर्ट है उससे रिलेटेड जो कन्वेंशन है उसको भी ध्यान में रखना चाहिए था। उसमें भी साफ साफ ये जो कन्वेंशन है, इस कन्वेंशन में भी साफ साफ ये बातें लिखी हुई हैं कि जैसे आ, कितना टोटल अलाउेबल फिशिंग होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कंजर्वेशन एफर्ट के लिए क्या क्या चीज़ें होना चाहिए, मतलब जो भी फिशरीज या फिशिंग एक्टिविटी हो रही है उसमें जो कंजर्वेशन एस्पेक्ट है उस पर फोकस करना जरूरी है। और जितना भी आप फिशिंग अलाउ करते हो या कैच कोटा जितना भी हो वो बेसिकली सस्टेनेबल सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस पे होना चाहिए। ऐसा नहीं जैसे पर्स सीन फिशिंग में कि नेट डाला सारा पकड़ ले गए, तो यहाँ पे इनिशियली ज़रूर से लगेगा कि यील्ड बहुत अधिक है, लेकिन ये सस्टेनेबल नहीं है और वहाँ की जो इकोलॉजी है that will also important, because वो छोटी छोटी फिशेस हैं, बड़ी फिशेस हैं, वो एक फूड साइकिल का भी हिस्सा होती हैं, दूसरे जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट होता है। तो फिशिंग मेथड को रेगुलेट करने के लिए जैसे पर्स सीन नेट की बात करते हो, देखो दो हज़ार मीटर लेंथ होता है इसका, दो सौ मीटर डेप्थ होता है, तो बहुत बड़ा फिशिंग नेट होता है। And because it is such a big net, तो इससे काफ़ी अधिक इसका इम्पैक्ट भी आप कह सकते हैं पड़ेगा। तो कई प्रकार की जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने कई प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस भी लगा रखे हैं कि ऐसे नेट्स का इस्तेमाल ना करें, ट्रॉलर्स को किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे Tarawa declaration of South Pacific Forum है 1989। तो जैसे अलग अलग रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean region के अंदर, तो किस तरीके से जो भी रिस्ट्रिक्शंस हैं वो लगाए जा रहे हैं जिससे कि सस्टेनेबल फिशिंग की तरफ जा सके। तरावा डिक्लेरेशन आपसे पूछे तो ये आपको याद रखना, तरावा डिक्लेरेशन इज also एक प्रकार का रिस्ट्रिक्शंस हैं या गाइडेंस आप मान लो for fishing in Pacific Forum, South Pacific Forum की जब हम बात करें। सो 1989 का जो convention for the prohibition of fishing with long drift nets in South Pacific goes, जिसके तहत it restrict port access to for drift net fishing vessels, जो जैसे मान लो जो फिशिंग वेसल्स होते हैं बड़े बड़े, वो they can not access the port because they will, if they will access the port तो फिर अलग अलग पोर्ट में जाके और फिर वो इस तरह की फिशिंग एक्टिविटी करेंगे, तो ये चीज़ आपका रिस्ट्रिक्टेड है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने रेजोल्यूशन ये forty four sub slash two two five pass किया था, forty six slash two one five आपका पास किया था। एंड यहाँ पे भी दे हैव टॉक्ड अबाउट कि जो बड़े बड़े ड्रिफ्ट नेट फिशिंग वेसल्स है, बड़े बड़े नेट लेके और ट्रॉलर्स में पीछे फंसा के या एक फिशिंग शिप हो और उसमें बड़ा सा ऐसे नेट हो, तो इन पर भी कई प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस इंपोज किए गए थे हाई सी रीजन में, मतलब 200 नॉटिकल माइल के बियॉन्ड का जो रीजन है वहाँ पे भी कई प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस इंपोज किए गए थे अंडर these रिजोल्यूशंस की अगर हम बात करें। ऑल दो बहुत सारे जो देश हैं जो कि इसका हिस्सा, like for example United Nation General Assembly जो रिजोल्यूशंस हैं वो एप्लीकेबल हैं सभी के ऊपर जो स्टेट पार्टीज हैं in the high seas. It means what कि यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली के जो भी देश मेंबर्स हैं और उस रिजोल्यूशन को उन्होंने साइन रेटिफाई कर रखा है, तो जो भी गाइडेंस या रिस्ट्रिक्शंस उस रिजोल्यूशन के अंदर मेंशन्ड है तो उनको जितने भी देश हिस्सा है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का, उन्हें उस चीज़ को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, they have to follow it. और इसका एम क्या है कि किस तरीके से कंजर्वेशन एफर्ट को लेकर आया जाए, सस्टेनेबल फिशिंग की तरफ जाया जाए, एक्सप्लॉइटेशन जो फिशिंग है उसको रोका जाए, ओवर फिशिंग को रोका जाए, ये चीज़ आपकी फोकस की गई है। फिर non selective fishing technology, non selective fishing technology का क्या मतलब होता है, जैसे एक होता है कि जब आप फिशिंग करते हो तो आपको पता है इस रीजन से मुझे फिशिंग करनी है, इस प्रकार की फिशेस को पकड़ना है, लेकिन जो नॉन सेलेक्टिव टेक्नोलॉजी होती है उसमें क्या है, पूरी की पूरी फिशेस है, पूरा चाहे फिश हो जो हो सब कुछ उस नेट के अंदर आ जाएगा, जैसे पर्स सीन फिशिंग जिसे हम कहते हैं। तो ये नॉन सेलेक्टिव फिशिंग है बाय पर्स सीनर, इससे बहुत अधिक We can say कि uh, बहुत अधिक इम्पैक्ट पड़ता है जो मैराइन इकोलॉजी है उस पर बहुत तरीके से uh, आप कह सकते हैं कि इम्पैक्ट पड़ता है। और even there is a chance कि अगर कोई इस तरीके से फिशेस पकड़ता है तो वहाँ से जो जो भी ट्रेड है, जैसे मान लो इंडिया के अंदर अगर पर्स सीन फिशिंग की जाए तो नॉन सेलेक्टिव टेक्नोलॉजी है ये, और इससे जो फिशेस पकड़ी जाएँ दूसरे देश उससे फिश खरीदे ही ना, तो ट्रेड एम्बार्गो जो है वो इम्पोज किया जा सकता है। सो आर्टिकल ये twenty B can take measures measures लिए जा सकते हैं जिससे कि human animal plant life provided it involves conservation of exhaustible natural resources if such measures are made effective in conjunction with the restrictions on the domestic production और द कंजम्पशन। तो यहाँ पे भी ये जो आपका United Nation Convention Law of the Sea है इसकी बात करें तो इसमें कुछ क्लॉजेज हैं। uh, यहाँ पे specifically it has been mentioned कि एफर्ट हमें प्रोवाइड करना है, एफर्ट लेना है कि uh, जिससे कि जिससे कि एनिमल्स हैं, प्लांट लाइफ है, लाइफ है, उनके लिए कंजर्वेशन जो एफर्ट है that we have to take. जो नेचुरल रिसोर्सेस हैं जो ख़त्म हो सकते हैं, जो एग्जॉस्टिबल है, उनके लिए भी कई प्रकार के जो इफेक्टिव मेजर्स लिए जाएं, जो डोमेस्टिक लेवल पे अगर कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी इम्पोज करनी पड़े तो वो रिस्ट्रिक्शंस भी इम्पोज किए जा सकते हैं। सो, यहाँ पे ऑनरेबल कोर्ट ने जो भी स्टेप लिया है जिसमें पर्स सीन फिशिंग को उन्होंने अलाउ किया है, तो इन सारे convention, norms, rules, regulations, international conventions, इन चीज़ों को भी ध्यान में रखकर और फिर जो जजमेंट है वो उसको प्रोवाइड करना चाहिए, ऐसा ऑथर के द्वारा कहा गया। नेक्स्ट देखते हैं, Indian Prime Minister open Adi Mahotsav says world has a lot of learn from tribes. अच्छा, सेवन ए एम की जो प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज है ऑलरेडी अपलोडेड है, प्लस मैंने I R M S और क्या क्या चेंजेस होते हैं तो उस पर एक वीडियो क्रिएट कर दिया है, देख लेना आप। तो ये जो सेवन ए एम वाला session prelims booster है उसमें P I B, Indian Express, different different जितने भी न्यूज़पेपर है उसमें प्रीलिम्स से specific topics I have covered, English में है सारा। I R M S के द्वारा क्या चेंजेस आ रहे हैं उसका भी वीडियो मैंने आपके लिए क्रिएट कर दिया, सेपरेटली कल ही कर दिया था, तो उसको आप लोग देख सकते हैं। तो ये ज़रूर से देखें, सात आठ मिनट का है, तो अगर आप तेईस की तैयारी कर रहे हैं तो देखो कि किस तरीके से चीज़ें फोकस या चेंज आपके हो सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो ध्यान में रखना है। अगर आप session लाइव देख रहे हैं तो ज़रूर से session को लाइक करें, शेयर करें और U I S channel को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। ये सब चीज़ें आप ध्यान रखें। अपनी अटेंडेंस ना देना ना भूलें। इस session का पीडीएफ में भी मैं आपसे शेयर कर दूंगा Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel पर, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो देखो आदि महोत्सव क्या है, ये नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल है जो कि आपका Tribal Cooperative Marketing Development Federation के द्वारा आपका जो है कराया जाता है। और उसमें जो ट्राइबल हमारे कल्चर है, क्राफ्ट्समैन है या कुकिंग, ईटिंग, गुड फूड, ये जो है ट्रेड है, ये गैस्ट्रोनॉमी जिसे हम कहते हैं कि जो प्रैक्टिस ऑफ आर्ट और choosing cooking, eating good food, तो जो भी ऐसे लाइफ है हमारी ट्राइबल कम्युनिटी से रिलेटेड जो कल्चरल कंटेक्स्ट में, तो वो इस महोत्सव के अंदर शोकेस किया जाता है। तो देखो ये जो इन्फॉर्मेशन है, इस इन्फॉर्मेशन में कोई भी ट्राइबल से रिलेटेड अगर कोई प्रश्न आता है मेंस के अंदर तो आप उसको मेंशन कर सकते हो। इस बार के में स्पेसिफिकली मिलेट्स पे फोकस किया जाएगा, क्योंकि हमारी ट्राइबल कम्युनिटी के द्वारा जो मिलेट्स हैं इनको कैसे ग्रो किया जाए है, इस पर काफ़ी फोकस भी किया जाता है, वो लोग काफ़ी एक्सपर्ट भी रहते हैं इन एरियाज़ में। तो इस महोत्सव में ये भी फोकस आपका किया गया है कि कैसे मिलेट के प्रोडक्शन को इंक्रीज़ किया जाए, क्योंकि 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में भी डिक्लेयर किया गया। फिर देखो यहाँ पे इलेक्शन कमीशन रैप्स दो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, क्योंकि उन्होंने त्रिपुरा में त्रिपुरा में इलेक्शन होते समय भी ट्विटर पे कैंपेन किया था। तो इस पर इस पर आप कह सकते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने एक्शन भी लिया है। तो जो ट्वीट कई प्रकार के लेकर आए गए तो उन चीज़ों को उन एक्शन लिया गया इलेक्शन कमीशन के द्वारा under section 126 of the representation of people act, जिसके तहत किसी भी तरीके का मैटर या चीज़ें नहीं दिखाई जा सकती सोशल मीडिया टेलीविज़न में, like during the period of 48 hour ending with the hour fixed for the conclusion of the poll. मतलब जैसे मान लो पोल खत्म होना उसके 48 आवर्स तक नहीं किया जा सकता। एक बार मान लो आज इलेक्शन खत्म हुआ है तो फिर चीज़ें आप कैंपेन रन करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो ट्विटर या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक नए तरीके का चैलेंज लेकर आ रहे हैं। कैसे चैलेंज लेकर आ रहे हैं कि जैसे अगर मान लो इलेक्शन कमीशन को भी अगर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगाना आप कह सकते हो, किसी प्रकार के पॉलिटिकल रैली नहीं कर सकते हो, लेकिन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में जहाँ पे लाखों मिलियंस में लोग जुड़े हुए हैं वहाँ पे आप कैंपेन रन कर रहे हो, जो कि जो कि कहीं ना कहीं जिनके पास रिसोर्सेस है वो ज़्यादा अपना कैंपेन रन कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं जो इलेक्शन है जिसमें लगभग मान लो दो दिन का समय जो भी इलेक्टोरल है, जो वोटर्स है उसको देखना है कि मैं मैं वोट करने जाऊँ, तो लास्ट टाइम तक उनका उसका माइंड थ्रू सच कैंपेन्स आपका अफेक्ट किया जा सकता है। तो किस प्रकार से जो model code of conduct election commission implement कर सके उसके लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज आपका बनता है। तो यहाँ पे ये जो भी चीज़ कैंपेन की गई ट्विटर के अंदर, तो उसमें जो भी स्टेप लिया गया है इलेक्शन कमीशन के द्वारा under section 126 of the representation of people act 1951। अब देखो दो तरीके के रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है, एक 1950 और 1951 है। 50 में वोटर का क्वालिफिकेशन, इलेक्टोरल रोल का प्रिपरेशन, कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंसीज की delimitations, allocation of seats in the parliament, ये सब चीज़ें आपका आता है। 51 के अंदर देखा जाए कि इलेक्शन का कंडक्ट कैसे होता है, आ, क्या एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी होगी, एमपी एमएलए का क्या क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन होगा, इलेक्शन ऑफेंसेस डिस्प्यूट क्या है, पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टीज का जो रजिस्ट्रेशन, ये सब कुछ आपका रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के अंदर है। तो दोनों के बीच में डिफरेंस याद रखना, इसमें मेन्स में भी कई बार प्रश्न आपका आया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, any panel other than JPC will be exercise. तो यहाँ पे देखो लगातार कंटिन्यूस बेसिस पे ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के गठन की बात की जा रही है। अब देखो उसमें क्या क्यों गठन नहीं हो रहा, पॉलिटिकल डिबेट ये अलग चीज़ है। हमें जानना है, हमारे लिए जो एक टॉपिक इंपॉर्टेंट बनता है पॉलिटी गवर्नेंस का, वो है ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी। ठीक है, अच्छा आप लोग अपना अटेंडेंस जरूर से दें। इस सेशन का पीडीएफ मैं आपसे शेयर कर दूंगा Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel पे। अपना आंसर जो क्वेश्चन मेंस का मैं आपको लास्ट में प्रोवाइड करूंगा, तो आप लोग अपना आंसर भी पोस्ट करें उसी चैनल के अंदर। बेस्ट आंसर कल का मैं कम्युनिटी पोस्ट में आप लोग के लिए डाल दूंगा, तो आप लोग उसको गो थ्रू जरूर से हो जाएं। तो देखो ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की अगर बात करें तो यहाँ पे क्या है कि किसी भी इशू, किसी भी इशू में, तो यहाँ पे पहली चीज़ तो आप याद रखो कि जॉइंट पार्लियामेंट्री जो कमेटी है वो एक एडहॉक परमानेंट कमेटी है, परमानेंट कमेटी नहीं है। किसी इशू के लिए उसका गठन किया जा सकता है एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए और एक स्पेसिफिक इशू के लिए, ये आपको ध्यान में रखना। मान लो फाइनेंशियल इरेगुलरिटी है, कोई भी ऐसा इशू है, उसमें जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का गठन किया जा सकता है। अब इसमें क्या है कि जो भी जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी आपका सेट होता है उसके लिए एक हाउस के द्वारा मोशन लेकर आया जाता है, प्रस्तावना लेकर आया जाता है, दूसरा हाउस उसको सपोर्ट करता है। और ये जो कमेटी मेंबर्स हैं ये भी पार्लियामेंट के द्वारा ही डिफाइन किए जाते हैं। नंबर ऑफ मेंबर्स वेरी कर सकते हैं। There are twice as many Lok Sabha member as Rajya Sabha, मतलब अगर दस मेंबर राज्यसभा के तो बीस मेंबर आपके लोकसभा के होंगे। uh, कितने मेंबर्स होंगे या फिर uh, कैसे जो मेंबर्स होंगे वो पार्लियामेंट के द्वारा ही डिसाइड आपका किया जाता है। जॉइंट पार्लियामेंट्री कमिटीज़ की अगर बात करें तो यहाँ पे जो भी एविडेंसेस है उनको कलेक्ट किया जाता है, डॉक्यूमेंट का कलेक्शन रखा जाता है, जो भी कमेटी के द्वारा कार्य किया जाता है फाइंडिंग उसको कॉन्फिडेंशियल रखा जाता है। कुछ ऐसी चीज़ें जो कि ज़रूरी है पब्लिक डोमेन में आना चाहिए वही चीज़ सामने आती है। फिर गवर्नमेंट भी डिसीजन ले सकती है to withhold the document if it is considered prejudicial to the safety और इंटरेस्ट ऑफ the state. अगर कोई डॉक्यूमेंट है कि भाई देना चाहिए नहीं देना चाहिए, क्योंकि इससे इंटरेस्ट जो है स्टेट का sovereignty integrity that is affected, तो उसको भी विदहोल्ड आपका किया जा सकता है। जो स्पीकर है उनका फाइनल वर्ड है, अगर कोई भी आ, कोई भी एविडेंस मान लो आता है, अब उसमें ये सरकार डॉक्यूमेंट नहीं दे रही, जेपीसी कर रही है कि हाँ देना चाहिए, तो उसमें जो डिसीजन मेकिंग होगी कि हाँ कर, क्या करना चाहिए, वो स्पीकर का उस ऐसी स्थिति में डिसीजन आपका होता है, है। कमेटी के द्वारा किसी भी पर्सन को समन किया जा सकता है, अपने सामने बुलाया जा सकता है, और फिर फर्दर जो रिपोर्ट आपकी जेपीसी के द्वारा बनाई जाती है वो पार्लियामेंट के सामने रखा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, now no age bar to register cadaver organ plant. तो देखो ये थोड़ा सा जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन कभी प्रीलिम्स में पूछ ले, तो यहाँ पे यहाँ पे ये चीज़ कही गई कि जो पैंसठ साल है, पैंसठ साल से बियॉन्ड अगर कोई पर्सन है तो उनके लिए रिस्ट्रिक्शंस थे कि उनको जो है आप कह सकते हो कि ऑर्गन डोनेट कोई कर सकता है नहीं कर सकता है, अब उस उसको हटा दिया गया है। अब जो भी पैंसठ साल या उससे ज़्यादा का पर्सन है, अगर उन्हें ऑर्गन डोनेशन है, they are also eligible to take the organ donation. ये चीज़ आपकी की गई है। इसमें चेंजेस आपके कुछ जो किए गए इस चीज़ को इंप्लीमेंट करने के लिए, national organ and tissue transplant organisation की गाइडलाइंस के तहत आपके किए आपके किए गए हैं। तो जैसे मान लो गुजरात के अंदर है, उसमें ये मैंडेटरी किया गया था कि जो भी रजिस्टर्ड पेशेंट है उसे पूरी डोमिसाइल अपना सर्टिफिकेट देना पड़ेगा ट्रांसप्लांट के लिए एलिजिबल अगर उसे होना है। तो ऐसे कुछ जो आपके रिस्ट्रिक्शंस हैं उसको उसमें भी कई प्रकार का डाइल्यूशन देखने को मिला है। तो organ recipient could register for a prospective transplant only in the domicile state. ये पहले से ही था कि जैसे मान लो डोमिसाइल स्टेट, आप जिस स्टेट से हो वहीं पे रजिस्टर करके और वहीं के पर्सन से ऑर्गन का जो ट्रांसप्लांटेशन है वो किया जा सकता था। इस चीज़ को भी थोड़ा सा डाइल्यूट किया गया। नेक्स्ट देखते हैं लेप्रोसी के बारे में है। लेप्रोसी, इसमें कहा गया कि 52% वर्ल्ड की new leprosy, leprosy patient India के अंदर, जो कि एक मैटर ऑफ कंसर्न है। तो यहाँ पे प्रीलिम्स का भी प्रश्न बन सकता है। तो लेप्रोसी एक इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि माइकोबैक्टीरियम लेप्राई के द्वारा होता है। तो बैक्टीरिया के द्वारा लेप्रोसी की बीमारी होती है। इससे आपका स्किन है, नर्व सेल्स है, दिमाग के जो सेल्स हैं वो भी आपके अफेक्ट होते हैं और ये ईजिली ट्रांसमिट हो सकता है। किसी भी इन्फेक्टेड पर्सन है उस इन्फेक्टेड पर्सन से दूसरे को ट्रांसमिट हो सकता है, उसके माउथ या बॉडी से जो भी कुछ आपका लिक्विड है उसके माध्यम से वो ट्रांसमिट हो सकता है। एंड इसको ट्रीटमेंट ज़रूर से किया जाता, किया जा सकता है। एक मल्टी ड्रग थेरेपी है, दवा के माध्यम से जो है वो किया जा सकता है, सही किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं इकोनॉमी का टॉपिक है, government likely to place reverse charging of GST on scrap before GST council. अब इसमें लाइकली तो जब, जब चार्ज डालेंगे तब हम डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पे हमें देखना है what is reverse charge. So generally क्या होता है कि जो गुड का सप्लायर है, गुड का या सर्विस का सप्लायर है, उसे टैक्स देना पड़ता है। तो यहाँ पे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म इसका उल्टा होता है। जैसे मान लो आप एक गुड्स को सप्लाई कर रहे हो या सर्विस को दे रहे हो, तो जो टैक्स है, टैक्स बेसिकली सप्लाई पे होगा। जैसे जो आपका गुड्स और सर्विस का सप्लायर है, सो उस सप्लाई में टैक्स आपका इम्पोज होगा। रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म का क्या मतलब होता है कि इवन जो रिसिपिएंट है, आपने जिसको दिया, he also becomes liable to pay the tax. ठीक है, तो यहाँ पे चार्जेबिलिटी रिवर्स हो जाती है। जो चीज़ सप्लायर को पे करना पड़ रहा था वो फिर आपका रिसिपिएंट के द्वारा पे किया जाता है, किया जाता है। अब इसमें क्या है कि क्यों ऐसा किया जा रहा है, जिससे कि जो टैक्स है, टैक्स का इम्पोजिशन उसका एक वाइडर स्कोप डेवलप किया जा सके, खासतौर से जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है। तो कुछ स्पेसिफिक सप्लायर्स को छोड़ के इवन जो रिसिपिएंट हैं उन पर भी टैक्स या जीएसटी आपका इम्पोज किया जाता है। तो ये चीज़ आपकी, आपकी हाईलाइट किया जा सकता है। कुछ सर्टेन बिजनेस एंटिटीज़ हैं वहीं पे ही जो ये रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म आपका, आपका रहता है। एंड यहाँ पे फिर कई सारे तरीके हैं, उसके माध्यम से पता चल सकता है कि अच्छा किस सर्विस में रिसिपिएंट को देना है, किस सर्विस में जो सप्लायर है उसको प्रोवाइड आपका करना है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं, ये इकोनॉमी का टॉपिक है। अच्छा, Unacademy में आप जुड़ सकते हैं। अभी मेंस का प्रश्न मैं आपको दूंगा 18 तारीख, मतलब कल से मेरा कोर्स जो है वो शुरू हो रहा है, advance course science and technology का प्रीलिम्स के लिए। 500 से 600 टॉपिक्स मैं आपसे कवर करूंगा। इसके अलावा आपका जैसे आईआर, एग्रीकल्चर और इकोलॉजी, तो ये सब एरिया से आपके टॉपिक्स होंगे। देखिए ये सारे सब्जेक्ट्स मैं आपके लिए कवर कर रहा हूँ, जिसमें लगभग 50 के आसपास प्रश्न आते हैं, 45 टू 50 प्रीलिम्स के अंदर। इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस के ऐड होने से साइंस के प्रपोर्शन बढ़ जाएंगे क्वेश्चंस के। एनवायरमेंट इकोलॉजी के प्रश्न पहले से इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की वजह से आ ही रहे हैं, अठारह अठारह प्रश्न आ रहे हैं। तो जो भी एडवांस टॉपिक लास्ट 2 ईयर्स के हैं वो मैं आपके लिए कवर करूंगा, इसको मिस नहीं करना है। तो कैसे ज्वाइन करना है, Unacademy डॉट कॉम में जाओ, कमेंट सेक्शन में मैं लिंक डाल दूंगा आपको, तो उससे भी आप जाके ज्वाइन कर लेना। तो जब आप जो भी सब्सक्रिप्शन लें तो कोड जो यूज़ करना है वो S P L I V E करना है, ये आप ध्यान रखें। अब इसमें आप स्क्रीनशॉट देख लो। अच्छा, आज फोर्थ नंबर की क्लास है, फिफ्थ नंबर की क्लास है रात को दस बजे, जो ओरिएंटेशन क्लास है, इसका लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा ग्रुप में, Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel पे। अभी ये ग्रेट ऑफर चल रहा है आपको, ये जो अमाउंट आप देख रहे हो इस अमाउंट में आप मेरे कोर्सेस ये सारे कर सकते हो। इसके अलावा पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, दूसरे जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनकी भी लाइव क्लासेस आप कर सकते हो। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, ये बैच कोर्सेज भी आप एक्सेस कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप ये थोड़ा सा इसमें क्वेश्चन शायद नहीं दिख रहा है, ये मैंने स्क्रीनशॉट इंक्लूड किए हुए हैं, कल के सेशन में चाहो तो आप लोग देख लेना। तो ये क्वेश्चन स्क्रीनशॉट कहाँ से आए हैं, तो लगभग पंद्रह में से चौदह प्रश्न जो है वो आपके आए थे जो हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो कल यहाँ थोड़ा सा वो प्रश्न आपको शायद दिख नहीं रहा है, तो वो आप स्क्रीनशॉट देखना चाहो तो कल के सेशन में देख लेना। मेंस का प्रश्न देख लो, digital technology poses new challenges in front of election commission in conducting free and fair election, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। टेन मार्क्स का प्रश्न है, इसको आप लिख सकते हैं और शेयर करें Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel के अंदर। कल का जो बेस्ट आंसर है वो मैं आपसे I will share with you, मतलब कम्युनिटी पोस्ट में आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you everyone, thank you.